क्या आप जानते हैं कि दवाई के साथ शराब लेने से हमारे शरीर को बहुत नुकसान हो सकता है? आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसी कौन सी दवाई है जिसके साथ हमें शराब नहीं लेनी चाहिए, और अगर आपने गलती से ले भी ली तो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि दवाई के साथ शराब लेने से हमारे बॉडी में क्या रिएक्शन होता है। जब आप शराब पीते हैं तो हमारी बॉडी उसे ब्रेक करती है छोटे कंपाउंड्स में, जिससे उसकी टॉक्सिसिटी कम होती है और वो शरीर से बाहर जल्दी निकल जाती है। बट अगर आप दवाई के बाद शराब लेते हैं तो हमारी बॉडी शराब को छोटे कंपाउंड्स में ब्रेक नहीं कर पाती, जिससे शराब का टॉक्सिक कंपाउंड्स के लेवल्स हमारे बॉडी में बढ़ जाते हैं। तो देखते हैं ये जो शराब के टॉक्सिक प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे बॉडी में जमा होने की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम कर सकते हैं और वो प्रॉब्लम्स आखिर में कितने खतरनाक हैं। तो ये जो रिएक्शन होता है उसे बोलते हैं डाइसल्फिरम लाइक रिएक्शन। ये रिएक्शन दवाई के बाद शराब लेने पे तुरंत 10 से 30 मिनट में शुरू हो जाता है। इसमें आपको शुरुआत में सिरदर्द हो सकता है जो धीरे-धीरे बढ़ने लगता है, फिर उल्टी और चक्कर आने लगती है, बहुत पसीना छूटने लगता है और आपका face and upper chest part लाल होने लगता है। धीरे-धीरे सांस लेने में दिक्कत होती है और सब धुंधला दिखाई देने लगता है। फिर कुछ लोगों को सीने में दर्द और दिल की धड़कनें तेज हो सकती है। और अगर ये टॉक्सिक कंपाउंड्स का लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़ गया शरीर में तो हार्ट फेलियर जैसे डेंजरस सिचुएशन भी हो सकता है, जिसमें डेथ भी हो सकती है। इस रिएक्शन को बोलते हैं डाइसल्फिरम लाइक रिएक्शन। तो हम देखते हैं कि कौन सी दवाई के साथ ये रिएक्शन होता है और कब होता है। सबसे इंपॉर्टेंट दवा जो आपको याद रखना चाहिए वो है मेट्रोनिडाजोल। नॉर्मली हम इसे मेट्रॉन या फ्लैजिल के नाम से जानते हैं। ये दवा पेट, दांत और वजाइनल इन्फेक्शन में नॉर्मली दिया जाता है। दांत निकालने के बाद भी ये दवा कॉमनली प्रिस्क्राइब होती है। इवन देखा जाए तो हम लोग कभी-कभी ये दवा पेट खराब या डायरिया होने पर खुद से ही ले लेते हैं। यही ग्रुप की और एक दवा है टिनिडाजोल, जो ये सेम सिचुएशन में दी जाती है। अब देखते हैं ये दवाई लेने के कितने दिन बाद दारू पी सकते हैं और दारू पीने के कितने दिन बाद दवाई ले सकते हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप metronidazole ले रहे हैं तो लास्ट टैबलेट लेने के बाद 2 दिन तक आपको दारू नहीं पीनी है। और अगर आपने आज दारू पिया है और आपको ये दवाई का कोर्स स्टार्ट करना है तो आपको 12 घंटे के बाद वो दवाई चालू करना है। तो एक मिनिमम 12 घंटे का गैप होना चाहिए जिसमें दारू के टॉक्सिक कंपाउंड्स हमारे बॉडी से निकल जाते हैं। और अगर आपने टिनिडाजोल ली है तो 72 आवर्स यानी 3 दिन तक आप दारू नहीं पी सकते। और एक इम्पॉर्टेंट दवा है कीटोकोनाजोल, जिसे फंगल इन्फेक्शन में यूज़ किया जाता है। इसका शैम्पू भी आता है जिसको डैंड्रफ के ट्रीटमेंट के लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है। शैम्पू से इतना प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि इसे हम स्कैल्प के ऊपर यूज़ करते हैं, बट अगर आप इसे दवाई के रूप में ले रहे हैं तो इसके साथ भी दारू का रिएक्शन होता है, जिसके वजह से हमें ये नहीं लेना चाहिए।
इसके बाद की जो दवाई है उसे हम ब्लड प्रेशर में यूज़ करते हैं और कभी-कभी ये माइग्रेन के लिए भी प्रिस्क्राइब होती है। इस दवाई का नाम है प्रोप्रानोलोल, जिसे हम इंडेरॉल के नाम से भी जानते हैं। यह दवाई ब्लड प्रेशर कम करने में मदद करती है। अब देखा जाए तो दारू भी हमारे बॉडी में ब्लड प्रेशर कम कर देती है, तो दोनों अगर एक साथ मिल जाए तो अचानक ब्लड प्रेशर कम होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। इसके लिए ये दोनों चीज़ें एक साथ नहीं लेनी चाहिए। ये मेडिसिन चालू करने के एक हफ्ता तक दारू बिल्कुल ना ले, और अगर आप बहुत दिन से ये दवा ले रहे हो या हाल ही में आपके डॉक्टर ने उसका डोज इंक्रीज किया है तो उसके बाद भी एक हफ्ता तक आपको दारू नहीं लेनी चाहिए। फिर अगर आप एंटी एंजाइटी या एंटी एपिलेप्टिक के दवा जैसे डाइजेपाम, क्लोनाजेपाम, लोराजेपाम, बुस्पिरोन ले रहे हैं तो उसके साथ शराब आपको नहीं पीनी है। अगर आप इन दवाई के साथ शराब पीते हैं तो आपको बिहेवियरल चेंजेस, सांस लेने में दिक्कत या फिर चक्कर भी आ सकती है। और अगर आप वॉरफेरिन थेरेपी पे हैं तो आपको शराब नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि इससे इंटरनल ब्लीडिंग हो सकती है या फिर ब्लड क्लॉट, स्ट्रोक और हार्ट अटैक भी आ सकता है। फिर कुछ लोग जो diabetes के लिए मेटफॉर्मिन ले रहे हैं उन्हें भी शराब नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि उससे हमारा ब्लड शुगर लेवल बहुत लो हो जाता है। लास्ट में सबसे कॉमन एक दवा के बारे में हम डिस्कस करना चाहते हैं, वो है पैरासीटामोल। ऐसे तो पैरासीटामोल तो सबसे सेफ दवा मानी जाती है, बट आपको याद रखना चाहिए कि पैरासीटामोल लीवर के थ्रू प्रोसेस होता है और दारू भी हमारे लीवर को अफेक्ट करता है। जैसे कि आपको पता है पैरासीटामोल 500 और 650 mg के टैबलेट्स में मिलते हैं। तो अगर आपने दिन में 5 या 6 गोलियां ले ली और उसके साथ अगर आपने दारू पिया तो ये एक कॉम्बिनेशन आपके लीवर के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो ऐसे और भी हज़ारों दवाइयाँ हैं जो अल्कोहल के साथ रिएक्ट करके हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुछ दवाई ऐसे भी है जो दारू के साथ लेने से हमारे शरीर के अंदर नहीं पहुंचते, जिसकी वजह से दवाई के बाद जो हमें राहत मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती। तो आप अगर दारू पीते हैं तो हमेशा कोई भी दवाई स्टार्ट करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.